पिछली क्लास में हमने थर्मल एक्सपेंशन स्टार्ट किया था और एक्सपेंशन ऑफ सॉलिड्स हमने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर दिया था। सॉलिड्स के अंदर तीन तरह के एक्सपेंशन हमने पढ़े थे, कौन-कौन से? एक तो हमारा लीनियर एक्सपेंशन, दूसरा सुपरफिशियल एक्सपेंशन और तीसरा वॉल्यूम एक्सपेंशन। ठीक है, अब हम बात करते हैं Expansion of liquids की। तो लिक्विड्स के अंदर जो आपको एक्सपेंशन देखने को मिलेगा वो आपको केवल वॉल्यूम एक्सपेंशन देखने को मिलेगा। अब जब लिक्विड्स एक्सपेंड करते हैं तो कैसे करेंगे, तो देखो लिक्विड्स डायरेक्टली तो एक्सपेंड करेंगे नहीं, हमें उन्हें किसी कंटेनर में रखना पड़ेगा। तो जैसे मैंने यहाँ पे एक कंटेनर के अंदर क्या किया, लिक्विड को फिल किया और नीचे हमने क्या कर दिया, नीचे हम इसको हीट एनर्जी दे रहे हैं, कुछ लकड़ियाँ लगा के, और हमने इस पर फायर लगा दी, ठीक है, आग लगा दी। तो इसकी वजह से यहाँ पे हीट होगा। तो हीट होने पर ये जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, वाटर के मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, एक्सपेंड करेंगे। एक्सपेंड करेंगे तो ये आपके जो मॉलिक्यूल्स हैं वाटर के, ये तो एक्सपेंड कर ही रहे हैं, लेकिन साथ में ये जिस कंटेनर में रखा हुआ है, ये कंटेनर एक सॉलिड है और सॉलिड के अंदर भी एक्सपेंशन होता है। तो अगर आपका कंटेनर में भी एक्सपेंशन हो रहा है और आपके लिक्विड में भी एक्सपेंशन हो रहा है, ठीक है, तो इस तरह के एक्सपेंशन को हम बोलेंगे एपरेंट Expansion of liquid. यानी कि जब कंटेनर के साथ साथ में लिक्विड भी एक्सपेंड करेगा तो इस टाइप के एक्सपेंशन को हमने क्या नाम दे दिया, एपरेंट Expansion of liquids. क्योंकि एपरेंट का मतलब क्या होता है, जो ऑब्जर्व हो रहा है, यानी कि जो हमें असल में दिखाई दे रहा है। और रियल Expansion of liquids क्या होगा, ये जो लिक्विड, खाली लिक्विड जितना एक्सपेंड कर रहा है, ठीक है, उसको हम बोलेंगे रियल एक्सपेंशन। लेकिन ज्यादातर क्या होता है, कंटेनर साथ में एक्सपेंड होता है, तो हमें क्या देखने को मिलता है, हमें जो भी एक्सपेंशन देखने को मिलेगा वो ज्यादातर एपरेंट एक्सपेंशन देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है आपका एनोमेलस Expansion of water. यहाँ पे जो टर्म है एनोमेलस, एनोमेलस का मतलब होता है एबनॉर्मल, यानी कि वाटर भी जो है आपका नॉर्मली हर लिक्विड की तरह क्या करता है, एक्सपेंड करता है, बट इसके अंदर एक कंडीशन है, ठीक है, या आप बोल सकते हो इसके अंदर कुछ एक्सेप्शन है, या कभी किसी टेम्परेचर पे ना ये थोड़ा सा एबनॉर्मल बिहेव करता है, और वो आपका टेम्परेचर है जीरो डिग्री से फोर डिग्री। जीरो नॉर्मली क्या होता है, अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो सारे लिक्विड्स क्या करेंगे, एक्सपेंड करेंगे, जितने भी लिक्विड्स हैं उनका वॉल्यूम क्या करेगा, एक्सपेंड करेगा। लेकिन वाटर के अंदर क्या होता है, अगर हम जीरो डिग्री से फोर डिग्री सेल्सियस तक उसको हीट करते हैं तो वाटर क्या करने लगता है, कॉन्ट्रैक्ट करने लगता है। कॉन्ट्रैक्ट क्यों कर रहा है, हमने पढ़ा है टेम्परेचर के बढ़ाने से जो हमारे पास वॉल्यूम है या फिर जो लिक्विड का एक्सपेंशन है, ठीक है, वो, अ, मतलब लिक्विड्स के अंदर एक्सपेंशन होता है जैसे जैसे हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है लेकिन वाटर क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। तो इसी को हम बोलते हैं वाटर का एबनॉर्मल बिहेवियर। ठीक है, अगर चार डिग्री से आगे का टेम्परेचर हम बढ़ाएँ तो चार डिग्री के आगे वो नॉर्मली बिहेव करता है, यानी कि वो सीधा सीधा एक्सपेंड करता है, बट जीरो से चार डिग्री के बीच में वो क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है। या हम इसको उल्टा भी बोल सकते हैं कि अगर हम चार डिग्री से नीचे उसको क्या करें, ठंडा करें, तो नॉर्मली चीज़ों को ठंडा करने पे वो क्या होती हैं, सिकुड़ती हैं, दैट मीन्स कॉन्ट्रैक्ट होती हैं। लेकिन चार डिग्री से जीरो डिग्री सेल्सियस तक अगर हम वाटर को ठंडा करें तो वो एक्सपेंड होता है, ठीक है। यही है आपका एबनॉर्मल बिहेवियर ऑफ वाटर। अब इस एबनॉर्मल बिहेवियर की वजह से क्या होता है, जो आपके मरीन एनिमल्स हैं जो कि डीप वाटर में है, ठीक है, कोल्ड कंट्रीज में, वो इजीली सर्वाइव कर जाते हैं। कैसे सर्वाइव करते हैं वो भी हम देखेंगे अभी। Next, water pipeline gets burst out when outer temperature falls below four degree Celsius. अब जैसे कुछ कोल्डर कोल्डर कंट्रीज होती हैं, वहाँ का टेम्परेचर अगर चार डिग्री से नीचे जाता है तो वहाँ की पाइपलाइंस क्या होती हैं, फट जाती हैं। क्यों फट जाती हैं? क्योंकि जैसे ही आपका टेम्परेचर फोर डिग्री से नीचे जाता है तो फोर डिग्री से नीचे जाने की वजह से वाटर का वॉल्यूम क्या हो जाता है, एक्सपेंड करने लगता है। तो वाटर जैसे जैसे एक्सपेंड करेगा, अब पाइपलाइन के अंदर उसको जगह चाहिए तो जगह उसको मिलती नहीं, तो इस वजह से वो क्या कर देता है, वहाँ की पाइपलाइंस आपकी फट जाती हैं, ठीक है। चलो इस एक्सपेंशन को थोड़ा सा पढ़ते हैं कि एक्सपेंशन होता क्यों है। When water is cooled below the room temperature, जब हम वाटर को कूल करते हैं कहाँ से, रूम टेम्परेचर से बिलो, यानी कि रूम टेम्परेचर कितना होता है, मान लेते हैं ये हमारे पास ग्राफ के थ्रू समझते हैं, ये हमारे पास टेम्परेचर वर्सेस वॉल्यूम का ग्राफ है, वॉल्यूम यहाँ पे बढ़ रहा है और टेम्परेचर यहाँ पे बढ़ रहा है। तो यहाँ पे हमने दो पॉइंट्स लिए, एक फोर डिग्री सेल्सियस और twenty seven degree Celsius. Normally क्या होता है, ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस से अगर हम लिक्विड को या फिर वाटर को कूल करेंगे तो वो क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा। तो वो यहाँ से लेके यहाँ तक फोर डिग्री तक कॉन्ट्रैक्ट करता है, अकॉर्डिंग टू जो भी आपने लॉ पढ़ा हुआ है कि हाँ जैसे जैसे टेम्परेचर कम होगा वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम भी कम होगा, ठीक है। लेकिन फोर डिग्री के बाद वो थोड़ा सा एबनॉर्मल बिहेवियर दिखाने लगता है। फोर डिग्री के बाद क्या करने लगता है, वो कॉन्ट्रैक्ट होने के बजाय एक्सपेंड करने लगता है, ठीक है। इसी चीज को थोड़ा सा पढ़ते हैं, होता क्या है इसकी वजह से। जैसे मान लेते हैं अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि जो मरीन एनिमल्स हैं वो डीप वाटर में सर्वाइव कर जा-, कर जाते हैं। कैसे कर जाते हैं, तो उसी चीज को हम पढ़ते हैं। मान लो ये आपके पास एक लेक है, ठीक है, कोई हम हमने लेक देखी आसपास, उस लेक के बाहर का टेम्परेचर स्टार्टिंग में मान लो कितना है, 27 डिग्री सेल्सियस। धीरे धीरे किसी तरह से हम उसके टेम्परेचर को, मतलब आउटसाइड का टेम्परेचर हम कम कर रहे हैं। मैंने टेम्परेचर को कर दिया अप्रॉक्स 10 डिग्री सेल्सियस। तो जैसे ही मैंने 10 डिग्री सेल्सियस किया तो सबसे पहले ये अफेक्ट करेगा वाटर की अपर वाली लेयर को। तो अपर वाली लेयर जो है, यानी कि सबसे ऊपर के जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, वो क्या होंगे, टेम्परेचर कम हुआ तो जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे टॉप सरफेस पे वो सब के सब कॉन्ट्रैक्ट होंगे। कॉन्ट्रैक्ट होने से क्या होगा, उनका वॉल्यूम घट जाएगा, ठीक है, और वॉल्यूम घटने की वजह से क्या होगा, उनकी डेंसिटी जो है वो बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ जाएगी, क्योंकि आपको पता है डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मास अपॉन में वॉल्यूम। अगर वॉल्यूम आपका कम होता है ठीक है, तो डेंसिटी ज़्यादा हो जाएगी, और अगर वॉल्यूम बढ़ता है तो डेंसिटी कम हो जाएगी। तो जैसे ही ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो वॉल्यूम कम हो गया, वॉल्यूम कम होने की वजह से डेंसिटी क्या हो गई, बढ़ गई। और अगर डेंसिटी ऊपर वाली लेयर की बढ़ जाएगी तो ये क्या कर जाएगा, पानी में नीचे मूव कर जाएगा। तो ये वाली लेयर आपकी नीचे पहुँच जाती है, ठीक है, ये लेयर नीचे पहुँच गई। अब जो ऊपर लेयर आई, अब नीचे ये लेयर अगर नीचे पहुंचेगी तो इसकी जगह लेने के लिए ऊपर फ्लूइड आपका डिस्प्लेस होगा, तो फ्लूइड थोड़ा सा ऊपर पहुँच गया, ठीक है। अब ऊपर जो लेयर आई, आप टेम्परेचर को और कम किया आपने, फोर डिग्री कर दिया, फोर डिग्री तक क्या था, वही हो रहा था कॉन्ट्रैक्शन, तो अभी भी कॉन्ट्रैक्ट होगी, लेयर कहाँ पहुँच जाएगी, नीचे, ठीक है। अब फोर डिग्री के बाद जब अगली लेयर ऊपर आई तो उसका टेम्परेचर मान लो है थ्री डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो ऊपर वाले का टेम्परेचर कितना हमने कर दिया, थ्री डिग्री सेल्सियस। टेम्परेचर कम हुआ तो अब क्या होगा, यहाँ पे चार डिग्री से जैसे टेम्परेचर कम होता है वाटर एक्सपेंड करना स्टार्ट कर देता है। तो वाटर ने यहाँ पे क्या किया, एक्सपेंशन करना स्टार्ट कर दिया। तो एक्सपेंड होने की वजह से वॉल्यूम बढ़ गया और वॉल्यूम के बढ़ने की वजह से डेंसिटी क्या हो गई, डिक्रीज हो गई, ठीक है। डेंसिटी डिक्रीज होने की वजह से ये वाली जो लेयर है ये अब नीचे की तरफ नहीं जाएगी, ये ऊपर की तरफ ही रहेगी, ठीक है। फिर टेम्परेचर ऐसे ही करते करते और कम हुआ टू डिग्री सेल्सियस, ठीक है। यानी कि ये जो नीचे वाली ये जो लेयर थी, ठीक है, इसका टेम्परेचर अब कितना हो गया, टू डिग्री सेल्सियस। तो इसकी डेंसिटी क्या हो गई, अब और ज्यादा कम हो गई। तो ये लेयर कहाँ रहेगी, अब ऊपर रहेगी, और जो पहले वाली लेयर थी वो थोड़ी सी नीचे मूव कर गई, क्योंकि इसकी डेंसिटी क्या थी, थ्री डिग्री सेल्सियस, ठीक है, सॉरी डेंसिटी नहीं टेम्परेचर। तो ऐसे करते करते जब तक ये जीरो डिग्री तक पहुंचेगा तो जीरो डिग्री पे क्या हो चुका होगा, ये वाली लेयर की जो डेंसिटी है वो सबसे कम होगी, और जिसकी डेंसिटी सबसे कम होगी वो पानी के उतना ही ऊपर रहेगा। तो जीरो डिग्री वाले की जो डेंसिटी है वो सबसे कम होगी और यहाँ पे यही लेयर आपकी रहेगी। अब जीरो डिग्री पे क्या होता है, फ्रीजिंग स्टार्ट हो जाती है। तो इस वाले सरफेस पे क्या हो जाएगी, फ्रीजिंग स्टार्ट हो जाएगी, आइस बन जाएगी, और आइस की डेंसिटी वैसे भी किससे कम होती है, वाटर से कम होती है। तो इसकी डेंसिटी क्योंकि कम है तो ये लेयर नीचे जाएगी नहीं, जब तक ये लेयर नीचे मूव करेगी नहीं तो फ्लूइड ऊपर डिस्प्लेस होगा नहीं, ठीक है। तो इस वजह से जो भी टेम्परेचर अब यहाँ की तरफ आएगा, ठीक है, या फिर जितना भी टेम्परेचर आप यहाँ पे आप कम करोगे वो केवल किसको अफेक्ट करेगा, केवल इस टॉप लेयर को। इस वजह से केवल टॉप की लेयर जो है, यानी कि टॉप की इतनी आप मान लो इतनी थिकनेस जो है, ये किसमें कन्वर्ट हो जाती है, आइस में, ठीक है। और ये ऊपर की तरफ ही रहती है हमेशा, क्यों, क्योंकि इसकी डेंसिटी क्या होती है, नॉर्मल वाटर से कम हो जाती है। तो डेंसिटी कम होने की वजह से ये लेयर आपकी यहीं रहेगी, ठीक है। तो जितना भी टेम्परेचर का इफेक्ट आएगा, टेम्परेचर जितना भी कम करते जाओ वो केवल इसी लेयर को अफेक्ट करेगा, बाकी नीचे की जितनी भी लेयर है यहाँ पे आपके पास टेम्परेचर कितना रहेगा, फोर डिग्री सेल्सियस। क्योंकि वाटर के अंदर हीट ट्रांसफर तभी होता है जब वो एक्चुअली में मूव करके जाता है। अब ये लेयर जब तक मूव नहीं करेगी तब तक इसकी जगह लेने के लिए ऊपर कोई मॉलिक्यूल आएगा नहीं या ऊपर कोई लेयर आएगी नहीं, तो इस वजह से नीचे वाली लेयर कितने डिग्री पे रहेगी, फोर डिग्री सेल्सियस पे। और इस वजह से यहाँ पे जितने भी मरीन एनिमल्स हैं वो इजीली सर्वाइव कर जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारे पास एक्सपेंशन ऑफ गैसेस। अब जो गैसेज हैं वो भी हमारे एक्सपेंड करती हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंड करती हैं सॉलिड्स और लिक्विड्स के मुकाबले रूम टेम्परेचर पे, या हम बोल सकते हैं ऑर्डिनरी टेम्परेचर पे, ठीक है। एक्सपेंशन जो होगा वो वैसे ही आपको निकालना है, वॉल्यूम एक्सपेंशन होगा इसके अंदर भी। अब यहाँ पे आपके पास कभी कभार एक क्वेश्चन पूछा जाता है, using ideal gas equation prove that coefficient of volume expansion is inversely proportional to the temperature. यानी कि कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन जिसको हम गामा बोलते हैं, हमें प्रूफ करके दिखाना है कि वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के, सॉरी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के, ठीक है। आइडियल गैस इक्वेशन हमें पता है क्या होती है, PV is equal to mu R T. For small change in temperature delta T, अगर हम टेम्परेचर में बहुत छोटा सा चेंज करते हैं कांस्टेंट प्रेशर पे, तो वॉल्यूम के अंदर भी चेंज होगा, ठीक है, क्योंकि हमने पढ़ा था जब वॉल्यूम में आप चेंज करोगे, सॉरी जब टेम्परेचर में आप चेंज करोगे तो वॉल्यूम क्या होगा, बढ़ेगा, या टेम्परेचर को कम करोगे तो वॉल्यूम कम होगा। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, टेम्परेचर में छोटा सा चेंज किया तो वॉल्यूम में भी छोटा सा चेंज आया। तो इस इक्वेशन को हमने क्या कन्वर्ट कर दिया, P delta V is equal to mu R delta T, यानी कि वी की जगह डेल्टा वी और टी की जगह डेल्टा टी। ये दो इक्वेशंस हैं, इन दोनों इक्वेशंस को आप आपस में क्या कर दो, डिवाइड कर दो। तो यहाँ पे प्रेशर से प्रेशर आपका कैंसिल हो गया, म्यू से म्यू कट गया, आर से आर कट गया, आपके पास जो टर्म बचा वो बचा delta V by V equal to delta T by T, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास आ गया delta V by V delta T equal to one by T. ये वाला जो टर्म है यही हमने पढ़ा है, इसी को हम बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन, और इसको हमने क्या डिनोट करते हैं, गामा से। तो गामा इक्वल टू क्या हो गया, वन बाई टी। यही चीज हमें प्रूफ करनी थी that gamma is inversely proportional to temperature. इसका मतलब जैसे जैसे टेम्परेचर को हम डिक्रीज करेंगे तो गामा की वैल्यू यानी कि कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन क्या होगा, इंक्रीज होगा। अब हमारे पास कुछ एप्लीकेशंस हैं थर्मल एक्सपेंशन के, वो देख लेते हैं। जैसे कि in laying a railway line, जब भी रेलवे लाइंस को बिछाया जाता है तो जो दो आयरन की रेल्स होती हैं उनके बीच में कुछ ना कुछ गैप हमेशा छोड़ा जाता है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये हमारे पास एक फिगर है, ठीक है, रेल्स का। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, दो रेल्स को कंबाइन किया हुआ है इस पॉइंट पे, ठीक है। इस पॉइंट पे हमने क्या किया है, दो रेल्स को कंबाइन किया, और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा हमने थोड़ा सा गैप छोड़ा हुआ है। ये गैप क्यों हम छोड़ते हैं, क्योंकि इस पे लगातार ट्रेन चलती हैं, ट्रेन के चलने से फ्रिक्शन क्रिएट होता है और इस पे लगातार सनलाइट भी पड़ रही है, तो उसकी वजह से ये आयरन रेल्स क्या करती हैं, एक्सपेंड करती हैं। तो एक्सपेंशन के लिए, और कौन सा एक्सपेंशन करेंगी, लीनियर एक्सपेंशन, इनकी लेंथ इंक्रीज होगी, तो उसके लिए ताकि ये इजीली एक्सपेंड हो सके तो उसके लिए यहाँ पे हमेशा थोड़ा सा गैप छोड़ा जाता है, क्योंकि अगर हमने ये गैप नहीं छोड़ा तो वो एक्सपेंड तो होगी, एक्सपेंड होने की वजह से वो कैसा शेप ले लेंगी, वो कुछ इस तरह का शेप ले लेंगी, मतलब ऐसे करके कर्व भी हो सकती है।
ठीक है, क्योंकि जगह मिलेगी नहीं उन्हें, तो जगह ना मिलने की वजह से वो इस तरह का कर्व शेप ले लेंगी। तो इसी वजह से कई बार आपने देखा होगा कि रेल के जो ट्रैक्स होते हैं वो ऐसे कर्व पाथ में अपने आप बन जाते हैं, क्योंकि उन्हें जगह नहीं मिल पाती कभी इसके लिए, एक्सपेंशन के लिए, ठीक है। और फिर इनको हमें क्या करना पड़ता है, चेंज करना पड़ता है या फिर इनको करेक्ट करना पड़ता है। फिर आपका नेक्स्ट है some suitable space is left between the girders used for supporting bridges. कुछ स्पेस हमें छोड़ना पड़ता है किसके बीच में, गिर्डर्स के बीच में, जो सब ब्रिजेस को सपोर्ट करने के लिए यूज किए जाते हैं। अब ये गिर्डर्स क्या होते हैं, ये हमारे पास गिर्डर्स, ठीक है। ब्रिजेस बनाते समय ये जो आयरन के गिर्डर्स यूज होते हैं ना, बहुत बड़े बड़े, तो ये जब अटैच किए जाते हैं तो जहां पे आपका पहला गिर्डर खत्म होता है उसके बाद थोड़ा सा स्पेस छोड़ करके हम दूसरे गिर्डर को यूज करते हैं, सेम रीजन की वजह से, क्योंकि उन्हें क्या चाहिए होता है, थोड़ा सा स्पेस चाहिए होता है, ताकि अगर उन पे जब गाड़ियां चलेंगी या जो भी आपका धूप पड़ रही है रेगुलर उस पर, तो उसकी वजह से उसके अंदर जो एक्सपेंशन होगा उसको प्रॉपर जगह मिल सके, इसलिए हम उसके बीच में क्या कर देते हैं, थोड़ा सा स्पेस छोड़ देते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, an iron ring to be put on a wooden cart wheel is always of slightly small diameter than that of the wheel. एक आयरन की रिंग, हमने वुडन कार्ट व्हील देखे होंगे, ठीक है, पुरानी मूवीज में जो घोड़ा गाड़ी होती थी या अभी भी आसपास आपको तांगे वगैरह देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, तो उनमें जो है वुडन के व्हील्स होते हैं। अब वुडन के व्हील्स को हम डायरेक्टली रोड पे नहीं चला सकते, क्यों? क्योंकि फ्रिक्शन क्रिएट होगा, उसकी वजह से वुडन वुड जो है वो उसमें आग भी लग सकती है, ठीक है। और अगर हम वैसे भी चलाएंगे तो वो जल्दी से खराब हो जाएंगे फ्रिक्शन की वजह से। तो इस वजह से उनके ऊपर क्या एक आयरन की रिंग चढ़ा दी जाती है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा फिगर में ये, ठीक है। ये जो आपके पास वुडन का व्हील है इसके ऊपर हम क्या कर देते हैं, एक आयरन की रिंग चढ़ा देते हैं, ठीक है, जिससे कि एक तो आपका फ्रिक्शन कम हो सके, यानी फ्रिक्शन रिड्यूस हो सके, और ऊपर से जो ये, अ, जल, इसके जलने का जो डर है वो भी खत्म हो जाए, ठीक है। और हमेशा याद रखना, ये भी आपको याद रखना है कि जो आयरन रिंग है इसका डायमीटर हमेशा क्या होता है, छोटा होता है, किससे, इस कार्ट व्हील से, क्योंकि अगर हम बराबर का डायमीटर रख देंगे ना, उसकी वजह से क्या होगा, जब ये चलेगा तो फ्रिक्शन की वजह से इसमें हीट जनरेट होगी, और हीट जनरेशन की वजह से ये आयरन की रिंग अपने आप एक्सपेंड करेगी, और एक्सपेंड करने की वजह से इसमें लूज हो जाएगी, वो अपने आप भी बाहर निकल सकती है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, इसका डायमीटर पहले से बहुत छोटा रखते हैं, ठीक है। छोटा रखने की वजह से, छोटा रखने की वजह से ये इसमें, अच्छा छोटा रखेंगे तो ये इस पे फिट कैसे होगी, तो हम क्या करते हैं, इनिशियली रिंग को गर्म कर देते हैं, गर्म करने से उसका डायमीटर बढ़ जाता है, फिर उसको हम वुडन व्हील पे लगा देते हैं और उसको बाद उसको क्या कर देते हैं, तुरंत ठंडा करते हैं, ठंडा कर देते हैं, जिससे वो पूरी तरह से क्या हो जाता है, उसके अंदर फिट हो जाती है, ठीक है। और उसके बाद जब आप उसको रोड पे चलाते हो तो वो लूज भी नहीं होती है।
तो ये थे आपके कुछ एप्लीकेशंस। एक और एप्लीकेशन है, a glass stopper jammed in the neck of a glass bottle can be removed by warming the neck of the bottle. जो ग्लास के स्टॉपर होते हैं, ठीक है, कभी कभी आपने बॉटल्स देखी होंगी उसके ऊपर स्टॉपर लगे होते हैं, तो उन स्टॉपर्स को कभी आपको निकालना हो, वो निकल ना रहे हो इजीली, तो हम क्या करते हैं, जो हमारे पास बॉटल है उसकी नेक को, उसकी गर्दन को हम क्या कर देते हैं, थोड़ा सा गर्म कर देते हैं। गर्म करने से वो थोड़ा सा एक्सपेंड कर जाती है और उस एक्सपेंशन की वजह से हम उसको इजीली बाहर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Heat capacity. देखो Heat capacity क्या होती है, किसी भी चीज के टेम्परेचर को, कोई भी आप सब्सटेंस उठा लो, उसके मुझे टेम्परेचर को चेंज करना है, तो उसके टेम्परेचर को चेंज करने के लिए मुझे कुछ अमाउंट में उसको या तो हीट सप्लाई करनी पड़ती है या फिर कुछ हीट मुझे क्या करनी पड़ती है, रिजेक्ट करनी पड़ती है। इन शॉर्ट, जब भी हम किसी भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर बढ़ाना या घटाना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है, अगर टेम्परेचर को बढ़ाना है तो उसको कुछ हीट एब्जॉर्ब करनी पड़ेगी, और अगर उसके, उसको अपने टेम्परेचर को घटाना है तो उसको कुछ हीट रिजेक्ट करनी पड़ेगी, ठीक है। अब कितनी, यही जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ हीट है, यानी कि कितनी हीट वो रिजेक्ट करेगा या कितनी अमाउंट ऑफ हीट वो एब्जॉर्ब करेगा, इसी को बोलते हैं हम उसकी Heat capacity. तो हर मटेरियल की Heat capacity अपनी अलग-अलग होती है, इसको हम डिनोट करते हैं बाय सिंबल कैपिटल एस, ठीक है। अब यहाँ पे जैसा कि हमने पढ़ा कि जब हमें टेम्परेचर डिफरेंस बनाना हो, ठीक है, या फिर क्या करना है हमें, किसी चीज का टेम्परेचर चेंज करना है, तो हमें कुछ ना कुछ हीट सप्लाई करनी पड़ेगी। तो यानी कि आपका जो डेल्टा टी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, डेल्टा क्यू के। तो यहाँ से हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाएँगे तो एक कांस्टेंट आएगा that is S. इसी एस को हम नाम दे देते हैं Heat capacity. तो यहाँ पे हमारे पास एस का फॉर्मूला क्या आ गया, delta Q by delta T. तो स्पेसिफिक हीट को हम डिफाइन कर सकते हैं as the amount of heat absorbed और rejected to change the temperature by unity. यानी कि स्पेसिफिक हीट को हमने डिफाइन कर दिया कैसे, as the amount of heat energy required, ठीक है, to change the temperature by unity. Unit degree Celsius या फिर वन डिग्री सेल्सियस या फिर वन केल्विन का टेम्परेचर चेंज करने के लिए किसी भी ऑब्जेक्ट के या किसी भी सब्सटेंस ने कितनी हीट को एब्जॉर्ब किया या कितनी हीट को रिजेक्ट किया, उसी हीट को हम बोल देते हैं उसकी स्पेसिफिक हीट। फिर स्पेसिफिक हीट में आप पढ़ोगे स्पेसिफिक Heat capacity. अब हम ये देखा गया कि जो आपकी हीट होती है, ठीक है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है टेम्परेचर के, यानी जितना टेम्परेचर डिफरेंस आपको चाहिए उतनी आपको हीट एनर्जी देनी पड़ेगी। दूसरी वो एक और चीज पे डिपेंड करती है, that is mass, यानी कि जितना ज्यादा ऑब्जेक्ट का मास होगा आपको हीट भी क्या करनी पड़ेगी, उतनी ज्यादा देनी पड़ेगी। दोनों को कंबाइन करके हमने इक्वेशन लिखी delta Q is directly proportional to M delta T. यहाँ से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाएँगे तो एक कांस्टेंट आएगा that is small सी। इस स्मॉल सी को हम क्या नाम देते हैं, स्पेसिफिक Heat capacity, ठीक है। तो स्पेसिफिक Heat capacity आपकी क्या हो जाएगी, delta Q divided by M delta T.
अब यहाँ से हम स्पेसिफिक हीट capacity को डिफाइन कर सकते हैं इजीली। कैसे? यहाँ पे एम की वैल्यू वन रख दो, डेल्टा टी की वैल्यू वन डिग्री सेल्सियस या फिर वही यूनिट रख दो, ठीक है। तो स्पेसिफिक हीट capacity को हमने कैसे डिफाइन किया? It is defined as the amount of heat energy required to raise the temperature of unit mass of the substance through unity. यानी कि एक ग्राम का सब्सटेंस आपने लिया या एक केजी का सब्सटेंस आपने लिया, ठीक है, उसका टेम्परेचर आपको एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाना है या एक केल्विन बढ़ाना है, ठीक है, तो उसके लिए जितनी भी अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी हो, रिक्वायर्ड होगी उसी को हमने बोल दिया that is our specific heat capacity. जैसे मान लो आपने कॉपर लिया, तो कॉपर का आपने एक ग्राम का टुकड़ा लिया, उसमें एक डिग्री सेल्सियस आपने क्या किया, टेम्परेचर को राइज किया। अब एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर राइज करने के लिए जितनी अमाउंट ऑफ हीट आपने इसको दी, उसी अमाउंट ऑफ हीट को हम क्या बोल देंगे, उसकी स्पेसिफिक हीट capacity, ठीक है। तो स्पेसिफिक हीट capacity का फायदा ये है कि अगर हमें किसी ऑब्जेक्ट की स्पेसिफिक हीट capacity पता है तो हम उसमें, उसमें किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर तक उसको ले जाने के लिए या किसी पर्टिकुलर मास के टेम्परेचर को उतना बढ़ाने के लिए कितनी अमाउंट ऑफ हीट की जरूरत पड़ेगी वो हम निकाल सकते हैं यूजिंग this formula. तो ये आपके पास एक फॉर्मूला आ चुका है किसके लिए, स्पेसिफिक हीट capacity की वैल्यू को फाइंड करने के लिए, ठीक है। यहाँ से अगर हम एसआई यूनिट देखें स्पेसिफिक हीट capacity की, तो इस फॉर्मूले के थ्रू आप निकाल सकते हो delta Q that is energy, energy का क्या हो, एसआई यूनिट होती है जूल, मास की होती है केजी और डेल्टा टी की यानी कि केल्विन। तो joule per KG per kelvin is the SI unit of specific heat capacity. Next है आपके पास molar specific heat capacity. Molar specific heat capacity क्या होती है? It can be defined as the amount of heat energy required to raise the temperature of one mole of substance through unity. यानी कि वन मोल ऑफ सब्सटेंस में यूनिटी का टेम्परेचर चेंज करने के लिए आपको जितनी अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी उसी को हम नाम दे देते हैं मोलर स्पेसिफिक हीट capacity. और जिसका फॉर्मूला आपके पास क्या होगा, ये C is equal to delta Q divided by mu delta T, जहां पे म्यू क्या है आपके पास, नंबर ऑफ मोल्स, इसका फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, given mass divided by molar mass, capital M is for molar mass. तो कैपिटल सी की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, M delta Q divided by M delta T. यहाँ पे हमने म्यू की जगह ये वैल्यू पुट कर दी है, तो स्मॉल एम नीचे आएगा, कैपिटल एम ऊपर। यहाँ पे हमें एक रिलेशन मिल गया that molar specific heat capacity is equal to molar mass into में स्पेसिफिक हीट capacity, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा change of state. Change of state क्या है? Transition of a substance from one substance to another by heating और cooling is called change of substance. यानी कि एक सब्सटेंस का चेंज होना, किसमें चेंज होना, उसकी स्टेट में चेंज होना, ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं, चेंज ऑफ स्टेट।
अब चेंज ऑफ स्टेट आपके तीन प्रोसेस हैं आपके पास। सॉलिड से लिक्विड में अगर कन्वर्ट होता है तो उसको हम बोलते हैं मेल्टिंग प्रोसेस, लिक्विड से सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं फ्यूजन प्रोसेस, लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रहा है तो वेपोराइजेशन, गैस से लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है तो कंडेंसेशन, कंडेंसेशन। और अगर सॉलिड से डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो रहा है तो इस प्रोसेस को हम नाम देते हैं सब्लिमेशन। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि ड्राई आइस हो गया, कैम्फर हो गया, ये दोनों चीजें डायरेक्टली क्या करती हैं, सॉलिड से गैसियस स्टेट में कन्वर्ट होती हैं। ठीक है, अब आपने कुछ पॉइंट्स पढ़े होंगे जैसे कि बॉइलिंग पॉइंट हो गया, मेल्टिंग पॉइंट हो गया, ट्रिपल पॉइंट। ट्रिपल पॉइंट आपके लिए नया है, लेकिन बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट आपको पता होगा। बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, वो पॉइंट जिस पर वाटर आपका बॉयल करता है। अब वैसे बॉइलिंग पॉइंट असल में क्या है, बॉइलिंग पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जहां पे लिक्विड प्लस वेपर दोनों के दोनों को एग्जिस्ट करते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम के अंदर। ठीक है, यानी कि आपको दोनों ही स्टेजेस, दोनों फेसेस देखने को मिलते हैं, लिक्विड में भी और वेपर में भी, वो एक ही टाइम पे आपको देखने को मिलेगा। मेल्टिंग पॉइंट आपका क्या है, सॉलिड प्लस लिक्विड दोनों क्या करते हैं, को एग्जिस्ट करते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम पे, यानी कि सॉलिड भी आपको स्टेज देखने को मिलेगी और लिक्विड भी स्टेज देखने को मिलेगी एक ही टाइम पे। ट्रिपल पॉइंट, ट्रिपल पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जहां पे सॉलिड, लिक्विड, गैस तीनों की तीनों एग्जिस्ट करती हैं थर्मल इक्विलिब्रियम, यानी कि तीनों स्टेज आपको एक साथ देखने को मिलती हैं। अब इसके लिए हम इसको थोड़ा सा समझते हैं ग्राफ के थ्रू। देखो, हमें पता है जो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस होता है और जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो 0 डिग्री सेल्सियस होता है। बट जो टेम्परेचर की वैल्यूज होती हैं ये standard temperature and pressure conditions पे होती हैं, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। लेकिन अगर हम प्रेशर को कम करें तो वाटर जो है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा। ठीक है, कैसे कम हो जाएगा उसके लिए आपको समझना पड़ेगा ideal gas equation, that is PV is equal to nRT. तो यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम को कांस्टेंट रख दें तो हमें पता है प्रेशर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा टेम्परेचर के, यानी आप प्रेशर को जैसे जैसे कम करोगे आप उसके लिए आपका टेम्परेचर भी क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। यानी कि पहले जिस प्रेशर पे आपका वाटर 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल हो रहा था, अगर आपने प्रेशर को कम कर दिया तो वही वाटर अब 100 डिग्री सेल्सियस से कम के टेम्परेचर पे भी बॉयल हो सकता है। ठीक है, और ये होता भी है। तो यहाँ पे हमने प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में एक ग्राफ ड्रॉ किया, तो ये हमारे पास इधर की तरफ प्रेशर, यहाँ की तरफ टेम्परेचर। तो जब हमने ग्राफ ड्रॉ किया तो कुछ इस तरह का ग्राफ आया, और इस ग्राफ के अंदर ये जो तीन कर्व्स हैं, ये ग्राफ आपका डिटेल में नहीं जाता, बस आपको इतना समझना है कि यहाँ पे आपके पास तीन कर्व्स मिलेंगे, पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये। यहाँ पे जो फेस है आपका, ये होगा आपका सॉलिड फेस, यानी कि इस पर आपके पास कोई भी पॉइंट हो, जैसे मान लो यहाँ का पॉइंट आपने लिया और यहाँ का पॉइंट, ये दोनों पॉइंट्स कहाँ लाई करेंगे, ये दोनों पॉइंट्स लाई करेंगे यहाँ, यानी कि इस स्टेज पे आपको क्या देखने को मिलेगा, सॉलिड फेस देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे कहीं पे भी आपका कोई भी पॉइंट आ जाए तो आपको कौन सा फेस देखने को मिलेगा उस ऑब्जेक्ट का, सॉलिड फेस। यहाँ कोई भी पॉइंट लाई करता है तो आपको कौन सा फेस देखने को मिलेगा, लिक्विड फेस। और यहाँ पे भी कोई पॉइंट लाई करता है तो कौन सा फेस देखने को मिलेगा, गैसियस फेस। पॉइंट्स कौन से, मतलब मान लो आपने 10 पास्कल का प्रेशर लिया और 100 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर लिया और वो आपको मान लो वो पॉइंट आपको कहीं यहाँ मिलता है, तो आपको पता चल गया कि हाँ कौन सा फेस मिलेगा आपको इस पे, गैसियस फेस, ठीक है। अब ये जो आपके पास कर्व्स हैं, इन कर्व्स पे अगर कोई पॉइंट मिलता है तो इसका मतलब है कि आपको क्या मिलेगा वहाँ पे। इस पॉइंट पे अगर हम देखें तो यहाँ पे आपके पास लिक्विड फेस और गैसियस फेस दोनों मीट कर रहे हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे आपको बॉइलिंग पॉइंट देखने को मिलेगा, क्योंकि लिक्विड फेस और गैसियस फेस दोनों के दोनों कोएग्जिस्ट करेंगे इन पॉइंट्स पे, ठीक है। इसी तरह से सॉलिड फेस और लिक्विड फेस कहाँ एग्जिस्ट करेंगे, इन तीन पॉइंट्स पे, मतलब इस लाइन पे, सॉलिड और लिक्विड, ठीक है। और ये जो आपके पास पॉइंट है जहाँ पे तीनों के तीनों फेसेस आपस में मिल रहे हैं, इस पॉइंट को हम नाम देते हैं ट्रिपल पॉइंट। किसी भी लिक्विड के लिए या किसी भी ऑब्जेक्ट के लिए ट्रिपल पॉइंट, केवल ट्रिपल पॉइंट की एक ही वैल्यू होती है। जैसे बॉइलिंग पॉइंट आपका चेंज हो सकता है, मेल्टिंग पॉइंट आपका चेंज हो सकता है जैसे जैसे प्रेशर चेंज करोगे, लेकिन जो ट्रिपल पॉइंट है उसकी एक फिक्स वैल्यू होगी। और अगर हम वाटर की बात करें तो वाटर के लिए जो ट्रिपल पॉइंट फाउंड किया गया वो कितने टेम्परेचर पे फाइंड किया गया, 0.01 डिग्री सेल्सियस और 611 पास्कल। यानी कि किसी तरह से आप वाटर को कितने प्रेशर पे रखो, 611 पास्कल के प्रेशर पे, तो आप वहाँ पे अगर 0.01 डिग्री सेल्सियस का भी आपने क्या दे दिया, टेम्परेचर दे दिया, तो वहाँ पे आपको दिखेगा कि वाटर आपका बॉयल भी हो रहा है, ऊपर से आइस की आइस भी बन चुका है और साथ में लिक्विड में भी आपको एक साथ देखने को मिलेगा। इसे कहते हैं हम ट्रिपल पॉइंट। नेक्स्ट टॉपिक है आपका लेटेंट हीट। अब लेटेंट हीट क्या होती है, देखो जब भी मान लो हमें, हमारे पास आइस है जैसे, तो आइस को मुझे वाटर में कन्वर्ट करना है या आइस को मुझे पिघलाना है, तो आइस का टेम्परेचर इनिशियल में कितना होगा, 0 डिग्री सेल्सियस। तो आइस जब तक पूरी तरह से वाटर में नहीं कन्वर्ट हो जाएगी, आप देखोगे कि आपका जो टेम्परेचर है या फिर सॉरी आइस जब तक पूरी तरह से वाटर में कन्वर्ट नहीं हो जाएगी तब तक आप देखोगे कि जो आप, आपके पास आइस है उसका टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। यानी कि जब तक पूरी आइस वाटर में कन्वर्ट नहीं हो जाती उसका टेम्परेचर कितना रहेगा, 0 डिग्री रहेगा, चाहे आप जितनी भी अमाउंट ऑफ हीट को सप्लाई करो, ठीक है। और यहाँ पे आपको दिख रहा है कि हाँ जो भी आपने हीट को सप्लाई किया है, ये हीट अगर यहाँ पे टेम्परेचर को चेंज नहीं कर रही है तो ये कर क्या रही है, ये हीट यूज कहाँ हो रही है। तो बेसिकली ये जो आपने हीट सप्लाई करी है, ये हीट क्या कर रहा है, ये हीट इसकी स्टेट को चेंज करने के लिए यूज हो रही है, ठीक है। तो इसी हीट को हम क्या नाम देते हैं, लेटेंट हीट, यानी कि वो अमाउंट ऑफ हीट जो कि यूज करी जाती है किसके द्वारा, ऑब्जेक्ट के द्वारा या सब्सटेंस के द्वारा अपनी स्टेट को चेंज करने के लिए, ठीक है, उसको हम क्या नाम देते हैं, लेटेंट हीट। अब लेटेंट हीट आपकी केवल और केवल मास पे डिपेंड करती है, यानी जितना ज्यादा मास होगा उतनी ज्यादा आपको क्या देनी पड़ेगी, हीट। तो यहाँ पे डेल्टा क्यू आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा मास के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन को हटाएँगे तो एक कांस्टेंट आएगा दैट इज एल. इसी एल को हम क्या नाम देते हैं, लेटेंट हीट। तो एल हमारे पास फॉर्मूला क्या आ गया, डेल्टा क्यू बाय एम। यहाँ से हम डिफाइन कर सकते हैं that latent heat, the amount of heat required to change the state of unit mass, unit mass of substance में सब्सटेंस की स्टेट को चेंज करने के लिए, ठीक है, जितने अमाउंट ऑफ हीट की रिक्वायरमेंट होती है उसी हीट को हम क्या कहते हैं, लेटेंट हीट। और ध्यान रहे इस टाइम पे आपका जो टेम्परेचर है उसमें बिल्कुल भी चेंज नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम एसआई यूनिट निकालें लेटेंट हीट की तो वो क्या होगी, जूल पर केल्विन। हमें अपने चैप्टर के अंदर दो टाइप की लेटेंट हीट पढ़नी है, latent heat of fusion. Latent heat of fusion आपकी तब आती है जब आपका सॉलिड किसमें कन्वर्ट हो रहा हो, लिक्विड में, ठीक है। और लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन आपकी यूज होती है जब आपका लिक्विड कन्वर्ट हो रहा हो किसमें, गैस में, ठीक है। इससे आगे आपका नेक्स्ट टॉपिक चलेगा कैलोरीमीटर, जिसे हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे।